So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे BHEL और NHPC limited की, और साथ ही हम बात करेंगे DIVIDEND और एक BONUS SHARE की भी। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं continue. Bharat heavy electricals limited के साथ वीडियो की शुरुआत हम करेंगे। तो स्टॉक ने आज अच्छी तेज़ी बताई है, अच्छी तेज़ी के साथ स्टॉक आगे बढ़ा। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में 178.30 रुपीज़ के अराउंड तक की आज क्लोजिंग देखने को हमें मिल जाती है। वहीं अगर हम बात कर ले तो 1.60 रुपीज़ के बेसिस पे स्टॉक में बढ़त रही 0.91% के बेसिस पे। पिछले 5 दिनों से अगर हम देखें तो स्टॉक काफ़ी हद तक यहाँ पर अच्छे रिटर्न दे रहा है। यही नहीं, यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक में कुछ लेवल्स भी मैंने आपके साथ शेयर किया था, कुछ लेवल्स के बारे में मैंने आपको बताया था। उन लेवल्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक ऐसी ट्रेड लाइन है जिसके ऊपर एक कंटिन्यूसली सपोर्ट ले रहा है और सपोर्ट के साथ ही ये शेयर आगे बढ़ रहा है। BHEL में इस सपोर्ट के साथ साथ एक बड़ी न्यूज़ भी थी कि यहाँ पर जो BHEL है उसे एक बड़ा प्रोजेक्ट मिला है। प्रोजेक्ट कितना है तो 2950 करोड़ के अराउंड तक का ये प्रोजेक्ट रहा और 2950 करोड़ का प्रोजेक्ट इन्हें डिफेंस की ओर से मिला है और यही प्रोजेक्ट के बाद स्टॉक में जो है बड़े स्पाइक हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है। एक मिनट गाइस, मैं यहाँ पर रिफ्रेश कर लेता हूँ। यहाँ पर आप खुद ही देख सकते हो लास्ट वन मंथ में स्टॉक किस तरीके से आगे बढ़ रहा है। लगभग उनचास रुपये के अराउंड तक के रिटर्न है। एक छः महीने की अगर बात करें तो नाइन्टी फोर रुपीज़ तक है। तो यहाँ पर बिल्कुल स्टॉक यहाँ पर डे बाय डे काफ़ी बेहतरीन रिटर्न यहाँ पर हमें देता हुआ नज़र आ रहा है। वॉल्यूम की बात कर ले तो स्टॉक में वॉल्यूम भी हमें शानदार नज़र आता है। और यहाँ पर अगर बात कर ले तो 3 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को इसमें मिल जाता है। और वही यस्टरडे की बात करें तो 5 करोड़ का ट्रेड वैल्यू है, तो हाई वॉल्यूम के साथ भी शेयर में बाइंग चल रही है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े थोड़े कंफ्यूजिंग रहते हैं क्योंकि कुछ ऐसे लेवल्स हैं स्टॉक में जिन्हें देखकर लगता है कि हाँ स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। वहीं अगर देखें 50% लोग बाय करने के लिए और 50% लोग स्टॉक में यहाँ पर सेल करने के लिए कह रहे हैं, तो इन चीज़ों के ऊपर भी आपको फोकस यहाँ पर करना चाहिए। अब बात ये आती है लेवल्स की, तो लेवल्स को भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो पहले हम देखेंगे BHEL 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं, आ, किन लेवल्स के ऊपर हमें यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। और यहाँ पर मैंने कल जिस ट्रेड लाइन के बारे में डिस्कशन किया था उसी ट्रेड लाइन को हम आगे भी फॉलो करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें इस ट्रेड लाइन के अराउंड ही ये शेयर घूम रहा है। यहाँ पर अगर देखें थोड़ा पीछे चलें तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो इसी ट्रेड लाइन के अराउंड ये शेयर कई टाइम से कई दिनों से यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ले रहा है।
एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है ये। और वही अगर आप खुद देख सकते हो यहाँ पर शेयर में तो स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आया, यहाँ पर सपोर्ट लिया इसने, यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट, अगेन आज भी यहाँ पर सपोर्ट लिया। तो मल्टीपल टाइम्स इस पर्टिकुलर लेवल पे ये शेयर सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें तो जब तक ये इस पर्टिकुलर रेंज को ब्रेक नहीं करता, इस पर्टिकुलर, अ, रेंज को जब तक ये शेयर ब्रेक नहीं करता तब तक आपको इसमें पॉजिटिव रहना चाहिए। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे, अ, स्टॉक में आज भी छः तारीख के दिन अगर देखें तो मॉर्निंग में स्टॉक में गिरावट रहे। मॉर्निंग में स्टॉक में अगर देखें एक गिरावट हमें देखने को मिलती है और उसके बाद स्टॉक अगर देखा जाए, एक मिनट गाइस, हाँ यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो स्टॉक में यहाँ पर इसी ट्रेड लाइन पे सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक जो है काफ़ी अच्छे रिटर्न ऊपर की ओर देता हुआ हमें नजर आता है। फिर उसके बाद अगेन स्टॉक डाउन साइड की ओर आया और यही से रिवर्सल ले रहा है और अगेन यहाँ पर अगर आता है तो यही से रिवर्सल लेगा। तो यहाँ पर अगर आपकी बाइंग है तो बिल्कुल इसके इस ट्रेड लाइन के नीचे ही आपका एसएल रहना चाहिए। उसके बाद अगर देखें तो अपसाइड के लिए हमें कैसे प्लान करना चाहिए, इसमें कैसे हमें ट्रेड प्लान करना चाहिए, तो यहाँ पर अगर देखें तो इस पर्टिकुलर, अ, लेवल पे, इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को आप ध्यान में रख लो। इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन का काफ़ी हद तक पॉजिटिव इंपैक्ट इसके ऊपर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें ऊपर से स्टॉक में इसी ट्रेड लाइन से रिजेक्शन हमें देखने को मिल रहा है, बार बार इसी पर्टिकुलर स्टॉक लेवल से गिर रहा है शेयर और यहाँ से भी आज गिरावट ही हमें नज़र आती है। तो एक चीज़ ध्यान रखो, अगर इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया और इसी सपोर्ट के साथ यहाँ पर इसी सपोर्ट के साथ ऊपर गया और इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन का यहाँ पर ब्रेकआउट हमें मिला, तो यहाँ से स्टॉक जो है काफ़ी अच्छी रैली आने वाले टाइम में हमें बताने वाला है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको फोकस करना है। और ऑलरेडी पिछले कुछ टाइम से स्टॉक अच्छे रिटर्न हमें दे ही रहा है, तो इसमें तो हम पॉजिटिव रह ही सकते हैं। और वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो दो सौ रुपये का टारगेट है हमारा, आने वाले टाइम में दो सौ रुपये का टारगेट भी ईजी अचीव होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ पे हमने पहले भी ये चीज़ कही थी, आपसे शेयर किया था कि 200 के लेवल से पहले भी स्टॉक गिर चुका है। यहाँ पर पहले भी 200 के लेवल से स्टॉक में एक गिरावट हमने देखी है, तो इसीलिए यहाँ पर ये लेवल हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आगे भी अगर देखें तो इसी लेवल के अराउंड यहाँ पर भी आप देखो यहाँ से भी गिरावट ही नज़र आती है, तो यहाँ तक तो ये शेयर जाएगा ही जाएगा, 200 के लेवल तक तो ये स्टॉक जाएगा ही जाएगा। बारी आती है हमारे नेक्स्ट स्टॉक की, जिसका नाम है NHPC limited. NHPC limited की अगर बात करें तो स्टॉक साठ रुपये दस पैसे के लेवल पे आज हमें क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। एक रुपये बीस पैसे के अराउंड अगर आप देख तो देखोगे तो स्टॉक में हमें एक तेज़ी भी नज़र आती है two point zero four percent के बेसिस पे। ये स्टॉक यहाँ पर आगे बढ़ता हुआ हमें दिखाई दिया है। पिछले पाँच दिनों में भी अगर हम देखें तो स्टॉक पाँच रुपये तीस पैसे बढ़ा है। एक महीने की अगर हम बात कर लें तो एक महीने में भी स्टॉक ने नौ रुपये अस्सी पैसे तक के रिटर्न दिए हैं।
रिटर्न के मामले में अगर देखें तो स्टॉक काफ़ी अच्छी तेज़ी बता रहा है। पिछले कुछ टाइम से काफ़ी शानदार तरीके से यहाँ पर मोमेंटम्स नज़र आ रहे हैं। स्टॉक में यहाँ पर पिछले छः महीने में भी स्टॉक सोलह रुपये पंद्रह पैसे बढ़ा है। तो बैक टू बैक स्टॉक जो है यहाँ पर अच्छे रिटर्न यहाँ पर दे रहा है और वॉल्यूम भी स्टॉक में अच्छा नज़र आता है। पिछले कुछ टाइम से अगर आप देखोगे तो स्टॉक में जो वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है वो काफ़ी शानदार है। तो यहाँ पर वॉल्यूम को भी एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। सो एक मिनट गैस, यहाँ पर रिफ्रेश हो रहा है। तो NHPC अगर देखें एक छोटा सा शेयर है और काफ़ी हद तक स्टॉक को हम काफ़ी टाइम पहले से ही डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पर वॉल्यूम देखें, उससे पहले यहाँ पर लेवल्स को भी एक बार चेकआउट हम कर लेंगे कि लेवल्स क्या है, तो दोनों ही चीज़ें यहाँ पर रिफ्रेश हो जाएगी। तो NHPC के यहाँ पर हम अब इसे डिस्कस कर लेते हैं पहले फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर कि फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में हमें क्या चीज़ें देखने को मिलती है। तो आज तो बिल्कुल स्टॉक में आप पॉजिटिव रहो, काफ़ी अच्छे रिटर्न शेयर में आज हमें देखने को मिले हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से स्टॉक बढ़ा है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो स्टॉक में अभी भी ऊपर से गिरावट हमें देखने को मिल रही है। बट जैसे BHEL में हमने बताया कि एक किसी भी ट्रेड लाइन को ये शेयर फॉलो करते हैं, तो यहाँ पर भी अगर देखिए इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को ये फॉलो कर रहा है काफ़ी टाइम से, तो इस ट्रेड लाइन के ब्रेकआउट ब्रेकडाउन के साथ ही यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग भी आएगी। और कल के लिए अगर देखें तो ये वाली ट्रेड लाइन के ऊपर भी आप फोकस रखना। यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम के बाद ब्रेकआउट यहाँ पर मिल सकता है, यहाँ पर तो ऑलरेडी सपोर्ट है, तो एक head and shoulder type pattern बना के यहाँ से एक फॉल भी आ सकता है, इस पॉइंट के ऊपर भी ध्यान रखो। पर यहाँ पर अगर कल सपोर्ट ले लिया और ऊपर का लेवल ब्रेक हुआ तो यहाँ से एक बढ़त भी हमें देखने को मिल सकती है। तो अगर डाउन साइड की ओर आता है तो अट्ठावन रुपये के लेवल पे ये यहाँ पर सस्टेन करने की कोशिश करेगा, क्योंकि अट्ठावन रुपये का जो लेवल है इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ से पहले ये शेयर गिर चुका है, तो इसीलिए ए लेवल इंपॉर्टेंट हमने यहाँ पर रखा है। तो इस लेवल के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस रखना है। और वही अगर बात कर लें, जैसे मैंने बताया कि शेयर में जो स्टॉक है, जो इसका वॉल्यूम है वो फाइव करोड़ के अराउंड तक का आज नज़र आता है, तो हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक में यहाँ पर बाइंग हो रही है और कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी यहाँ पर हंड्रेड परसेंट बाइंग के लिए कह रहे हैं। वही अगर हम बात कर लें तो कुछ यहाँ पर dividend और बोनस शेयर है उन्हें भी डिस्कस कर लेते हैं। तो पॉल मर्चेंट मर्चेंट लिमिटेड अगर देखें फाइनेंस इन्वेस्टमेंट सेक्टर का शेयर है, तीन हज़ार चार सौ एक रुपये का स्टॉक है। कंपनी की ओर से यहाँ पर अनाउंसमेंट किया गया है two H two one bonus का। बोनस जो है यहाँ पर एक शेयर के ऊपर दो बोनस के शेयर मिलने वाले हैं। अठारह दिसंबर 2023 से पहले बाय करते हो तो इसका बेनिफिट आपको मिल जाएगा। फिर उसके बाद बारी आती है एक ऐसे शेयर की जो यहाँ पर दे रहा है dividend, Rashtriya chemical and fertilizers limited stock का नाम है। सत्रह रुपये तक की बढ़त है आज, एक सौ बावन रुपये का ये शेयर है और कंपनी की ओर से dividend का अनाउंसमेंट किया जा रहा है। dividend कंपनी देने वाली तीन रुपये सत्तर पैसे का, तेरह दिसंबर से पहले बाय करोगे तो फाइनल dividend आपको मिल जाएगा। I hope video आपको हेल्पफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इनका एनालिसिस भी कर लेना।